है लो स्टूडर्न वेलकम टो स्वातिस क्लासेस आज हम देखेंगे फूर स्टेंडर का मास्ट चाप्टर नमबर फिप्टीन पिक्टोग्राफस का मिनिंग यह होता है कि कुछ पिक्टर्स फॉर्म में आपको इंफॉर्मेशन दी जाती है एक टेबल में कि जिससे आपको Shops were there and how many तो वह विशाल से क्या पुछता है कि मेले में कौन से कौन से शॉप थे और कितने शॉप से तो यहां पर विशाल क्या करता है उसए टेबल यहां पर देता है देखिए आपको यहां पर दिख रहा है तो ताइप सॉप शॉप इस तरकी का एक table दिखाता है जिससे सिर्फ table देखके उसे पता चल जाएगा कि वहाँ पे कौन से shop थे food items थे, toys थे, clothes थे and other भी कुछ shops थे और number of shops भी दिये food items के shops कितने थे 5 toys के 3, clothes के 2 और other 5 shops थे next आपको दिया है नसरीन made the table more attractive using pictures तो जो नसरीन है उसने उसी table को क्या किया है pictures draw करके attractive बनाया है जिसमें देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा है number of shops जो थे पहले हमने table देखा उसमें numbers दिये थे कि 5, 3 ऐसे करके लेकिन यहाँ पे उसने क्या किया है pictures को draw किया है तो इस तरकी की pictures use करके जो table दिखाए जाता है वो होता है pictograph कि यह एक पूरा क्या है graph है जिसमें picture वो इस तरकी की information include की जाती है तो यहाँ पे विशाल ने कहा है what do these pictures mean कि इन pictures का meaning क्या है तो क्या meaning आएगा कि एक picture जो है stands for one shop यहाँ पे दिया है नसरी ने कहा कि one picture stands for one shop कि एक जो यहाँ पे picture दिख रहा है इसका meaning है कि वो एक shop है तो इसे कितने shops यहाँ पे दिख रहे है five shops है तो food items के कितने shop हो गए five और यहाँ पे toys के कितने दिख रहे है three तो toys के shop कितने आएंगे three कि pictures के through information यहाँ पे हमें दी जाती है next page पे देखेंगे यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे देखेंगे अगें आपको एक picture दिख रहा है bushes इंदी की पार्क में कितने बुशे से लेकिन यहाँ पे आपको और एक चीज़ दी है कि scale one picture for ten shrubs एक picture का meaning है ten shrubs तो यहाँ पे देखें रोस के कितने plants होंगे कितने बुशे सोंगे यहाँ पे one flower means कितने है ten shrubs तो ऐसे कितने आपको दिख रहे है यह ten यह ten और यह तो ten plus ten यह अगर पूरे हम calculate करेंगे तो कितने हो जाएंगे 40 तो रोस के जो बुशे से तो टोटल कितने हो जाएंगे 40 हो जाएंगे उसके बाद दिया है hibiscus तो hibiscus कितना आएगा यह ten दो फ्लावर से तो यह कितने बुशे सो जाएंगे टोटल 20 पेरिविंकल कि कितने हो जाएंगे 30 क्योंकि यहाँ पे 3 flowers हमें दिख रहे तो इस तरह किसे आपको calculation करना होता ही next पे आपको दिया है chairs वाला table दिया है types of chair दिया है देखिए यहाँ पे types of chair and number of chairs तो यहाँ पर भी आपको scale दिया हुआ है one chair means 10 chair कि एक chair का मिनिंग क्या होगा 10 chairs क्योंकि आपको 50 chairs अगर दिखाने है तो यहाँ पर 50 pictures तो हम नहीं निकाल सकते इतना बड़ा पेश तो नहीं होता है तो यहाँ पर एक scale fix किया जाता है कि एक chair के लिए एक chair के picture के लिए आपको कितने chair मानने है 10 तो यहाँ पर types of chair में अगर हम देखिए तो first हमें दिया है कि metal के chair तो metal के chair यहाँ पर number of chairs हमें column देखना है कि कितने number of chairs होते है metal के यहाँ पर कितने दिये है तो total आपको कितने picture दिख रहे 5 pictures दिख रहे तो 5 into 10 क्योंकि एक picture कमिनिंग होगा 10 तो 5 into 10 अगर हम करेंगे तो answer क्या मिलेगा हमें 50 तो metal के जो chair यह तो total कितने आएंगी 50 उसके बाद next आपको दिया है plastic कि plastic की chair तो यहाँ पर कितने दिख रहे है 1,2,3,4,5,6,7 and 8 दिख रहे है तो आपको यहाँ पर करना होगा 8 into 10 तो 8 into 10 अगर करोगे तो कितना आएगा 80 कि plastic के कितने आएगे 80, metal के कितने आएथे तो उडन की कितने chair है 20 तो इस तरीके से आपको यह से जो example आते हैं उनको solve करना होता है next page पर आपको exercise दिया है study the tables and answer the question given below first day people in a town collected aid for the flood affected this is it's a pictorial representation तो आपको यहाँ पर pictorial representation दिया है जिसमें आपको दो column है aid given कि जो flood आने के बाद बाद आने के बाद जो लोग है उनकी कुछ help की यह लोगों ने उसके बारे में आपको यहाँ पर information दिया है aid given मतलब किस तरी की मदद दी है वो है number of families who help कि number of families जिन्होंने help की है उनके number आपको दिये है next आपको check करना है scale कि कितने pictures के लिए कितना दिया है तो one house का जो picture आपको दिख रहा है उसका meaning होता है 20 families तो medicine देने वाले aid given first aid क्या है medicine है तो medicine देने वाले ऐसे कितने families है वो हमें देखना है तो कितने दिख रहे है यहाँ पर one, two and three तो three into कितना दिया है scale में हमें 20 families तो 20 करेंगे three into 20 क्या आएगा 60 तो यहाँ पर क्या आएगा 60 number of families कितने आएगे 60 तो इसी तरीके से हमें देखना है पहले जो questions दिये है उनको हम समझेंगे first question क्या दिया है in all how many families gave help तो in all मतलब total कितने families ने help किये है तो यहाँ पर हमें सब count करना होगा कि सारे जो दिये है families ने वो सारे total number हमें count करने होगे तो यहाँ पर कितने है three four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve तो total कितने आ रहे है 12 तो 12 families है लेकिन scale क्या दिया है 12 into 20 तो 12 into 20 करेंगे तो हमें total number मिलेगा तो क्या आएगा answer 12,000 and 12,2024 तो total families कितने आएगी 240 तो first जो question है आपका in all how many families gave help तो कितने families ने help किये है 240 families ने help किये है next question आपको दिया है what form of help was given by the largest number of family तो largest number of family आपको कहा पे दिख रहे है देखिए यहापे हमें 4 families दिख रहे है तो what form of help किस तरकी की help उन्हों ने की है तो food items उन्हों ने दिये है और कितनी families है 4 into 20 हम करेंगे तो हमें answer मिलेगा 40000 and 42008 तो 80 families है जिनोंने food items दे सबसे ज़्यादा help की है next question है what form of aid was given by the least number of families least मतलब कम कम number of families का आपे दिख रहे हमें तो यहापे तो उन्होंने कौन सी help की है what form of aid मतलब किस तरकी की मदद की है उन्होंने तो उन्होंने क्या दिये है clothes दिये है तो यह आपका third answer आएगा clothes next question दिया है आपको this is a chart showing what kind of fuel is used in the kitchen in 160 houses in a village तो जो fuel use किया जाता है जैसी की gas kerosene वो दिया है आपको यहापे एक column में fuel है name of fuel और दूसरा दिया है number of houses using the fuel next आपको चीज़ देखने है यहापे scale one house का meaning क्या है यहापे 10 houses मतलब one picture का meaning होगा 10 houses तो gas use करने वाले कितने दिख रहे है kerosene वाले एसे आपको देखना है तो पहला question हम देखेंगे what kind of fuel is used in most houses most मतलब सबसे ज़्यादा कौन सा fuel यहापे use होता हुआ हमें दिख रहे है village में तो यहापे सबसे ज़्यादा number समय दिख रहे है क्योंकि कितने है one, two, three, four, five, six, seven कितने दिख रहे है, seven तो seven into अगर हम करेंगे यहापे ten तो answer क्या आएगा हमारा seventeen kerosene उस करने वाले है, कितने seventeen what kind of fuel is used in most houses लेकिन question में आपको क्या पूछाए कि what kind of fuel, कौन से तरगी का fuel उस होता है तो इसका answer क्या आएगा, kerosene यह मैंने जो solve करके दिया है यह बताने के लिए कौन से number of houses जादा है, इसके लिए मैंने दिया लेकिन answer आप सिर्फ इतना ही लिखोगे कि kerosene सबसे जादा houses में use हो रहा है next question आपको दिया है, how many houses use gober gas gober gas को use करने वाले कितने houses है तो यह one, two, three लेकिन 3 into हमें करना होगा 10, क्योंकि एक picture का मिनिंग क्या होता है 10 houses है तो 3 into 10 अगर करेंगे तो क्या आएगा, 30 तो gober gas use करने वाले houses कितने है, 30 houses next question आपको दिया है, how many houses use gas, gas use करने वाले houses कितने है, तो यह आपे one, two, three and four तो 4 into 10 करेंगे तो कितना आएगा, 40, answer क्या आएगा हमारा, 40, तो gas use करने वाले houses कितने, 40 houses third problem आपको दिया है a chart showing the crop grown by the farmers in a village तो यहापे जो table है, उसमें एक column दिया है, आपको crop और दूसरे दिया है number of farmers, तो जिसमें crops के name दिया है, जो आपको यहापे नीचे दिया गया है scale, one farmer का picture means कितने farmers है, number of farmers 10 farmers है, तो यह आपको याद रखना है question दिया है, first आपको about how many farmers does the chart tell us, about how many मतलब कितने farmers के बारे में यहापे चार्ट में दिया हुए, मतलब number of farmers कितने दिया हुए, तो कितने हैं, दिया है यहापे, यह first जो दिया हुए है, वहापे 3, यह 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 तो total pictures हमें 12 दिख रहे हैं, तो 12 into हमें 10 करना होगा, तो answer क्या आएगा 12, 0, 0, 12, 1, 12, 12 तो answer आएगा हमारा 120 farmers, तो यह चार्ट जो है कितने farmers के बारे में हमें बता रहा है, 120 farmers, second question आपको दिया है, which crop is grown by the least number of farmers again, least means क्या minimum number of farmers, तो कहाँ पर minimum number दिख रहे हैं आपको, यहाँ पर सिर्फ दो ही pictures हमें दिख रहे हैं लेकिन which crop is grown by the least number of farmers, यह पूचाए, which crops तो crops का नाम लिखना है, तो क्या आएगा pulses, तो second का answer क्या आएगा pulses, third question दिया है, how many more farmers grow vegetables than pulses, तो vegetables जो grow करने वाले farmers है, उनके बारे में दिया है how many more farmers grow vegetables than pulses, और pulses के तो इन में आपको क्या देखना है यहाँ पर, कि कितने ज़्यादा farmers ने यहाँ पर grow किया है, तो यहाँ पर pulses grow करने वाले कितने है two pictures, मतलब 20, यह कितने है 20 है, और यहाँ पर कितने है total, यह कितने हो जाएंगे, 4 into 10 करेंगे, तो 40, तो कितने ज़्यादा है तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा 40 minus 20 करेंगे, तो answer क्या आएगा, 20, तो कितने ज़्यादा है, यहाँ पर vegetables grow करने आले, 20 farmers यहाँ पर ज़्यादा है, more farmers grow vegetables than pulses कितने है 20 farmers, तो थर्ड का answer आएगा 20 farmers next आपको fourth question दिया है, a chart showing what colors were worn by children to school on the day when the school uniform was not compulsory जैसे कि regular तो uniform होता है, school के बच्चों के लिए, लेकिन जिस दिन uniform compulsory नहीं होता है, उस दिन बच्चे जो है, अलग-अलग color के कपड़े पहनते है, तो एक chart आपको यहाँ पर दिया हुआ है, number of students और कौन से color के कपड़े उन्होंने पहने है तो number of students यहाँ पर जो picture आपको दिख रहे है, student के यह दिये है यहाँ पर red, blue, green, yellow color दिये हुए है, और scale आपको क्या दिया है, one picture means five children, कि एक जो picture है, उसका मिनिंग क्या होगा, five children तो यहाँ पर first question आपको दिया है, how many children are there in the class कि class में कितने बच्चे हैं, तो सारी जो total बच्चे हैं, उनको हमें क्या करना होगा, यहाँ पर count करना होगा, तो यहाँ पर total हमें कितने pictures दिख रहे हैं, one, two, three, four, five, six, seven, तो seven into, scale में हमें क्या दिया है, कि one picture means five children, तो seven into five करेंगे, तो क्या आएगा 35, तो total children कितने आएगे, 35, तो first question का answer है, how many children are there in the class, यह question है, answer आएगा, 35 children, next second question दिया है, आपको, how many children wore yellow clothes, yellow clothes पहनने वाले कितने बच्चे हैं, तो यहाँ पर हमें सिर्फ one picture दिख रहे हैं, और one picture means कितने बच्चे five children, तो यहाँ पर how many children wore yellow clothes, तो उसका answer आएगा, five children, next question है, what color did the greatest number of children wear, and how many over that color, तो what color did the greatest number of children wear, मतलब कौन सा color है, जो कि जाधा बच्चों ने पहना हुआ है, तो जाधा picture आपको कहा पर दिख रहे है, यहाँ पर हमें picture जाधा दिख रहे है, और color कौन सा दिया है, red color, तो greatest number of children wear, कौन सा color है वो, तो red color है, उसका answer, उसके बाद question दिया, how many were that color, तो बच्चे कितने हैं, वो आपको लिखना है, तो कितने हैं, one, two, three pictures है, तो three into five करेंगे, तो कितना आएगा fifteen, कि fifteen बच्चों ने fifteen children ने क्या किया है, red color के dress पहने हुए है, तो इसका answer आएगा fifteen, तो देखे, student ये पूरा आपको exercise दिया था, कि इस तरीके से आपको number ना देते हुए, जो pictures आपको दिख रहे हैं, ऐसे pictures देखे, information दी जाती है, और उसके उपर जो भी questions आपको दिये हैं, उनको solve करना है, तो यही होता है pictograph, तो I hope student आपको ये पूरा जो chapter है, अच्छे से समझ में आया होगा, exercise के questions भी आपको अच्छे से समझ में आया होगे, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like जरूर कर दीजे, और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो subscribe भी जरूर कर दीजे,